डियर स्टूडेंट्स, पूर्व में हमने वाउचेरिया में asexual reproduction by zoospores के बारे में पढ़ा था। अब हम पढ़ेंगे Asexual Reproduction by Aplanospores. Vaucheria की स्थलीय जातियों में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अचल बीजाणुओं के द्वारा होता है, यानी कि एप्लेनोस्पोर्स के द्वारा होता है। जलीय स्पीसीज में अनफेवरेबल कंडीशंस में भी एप्लेनोस्पोर्स का निर्माण हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल वोकेरिया हेमेटा, वाउचेरिया जेमिनेटा तथा समुद्री जाति वाउचेरिया पाइलोबोलाइडिस। इसके अलावा एप्लेनोस्पोर्स का निर्माण वाउचेरिया की ब्रांच के एंड पॉइंट पर उपस्थित एप्लेनोस्पोरेंजिया के अंदर होता है। ये एप्लेनोस्पोरेंजियम आकार में डिफरेंट हो सकती हैं, जैसे कि वाउचेरिया जेमिनेटा में ये अंडाकार होती हैं, वाउचेरिया हेमाटा में मुगद्राकार होती हैं, वाउचेरिया अनसिनेटा में एप्लेनोस्पोरेंजियम गोल होती हैं तथा वाउचेरिया पाइलोबोलाइडिस में ये क्लब शेप्ड की होती हैं। तो आपने देखा है कि वाउचेरिया की डिफरेंट स्पीसीज में एप्लेनोस्पोरेंजियम की साइज़ या शेप अलग-अलग होती हैं। एप्लेनोस्पोरेंजियम शेष फिलामेंट से सेप्टा के द्वारा सेपरेट हो जाता है और उसके बाद में प्रत्येक एप्लेनोस्पोरेंजियम में एक थिन वॉल्ड युक्त multicellular non motile aplanospores develop हो जाता है। सामान्यतः जूस्पोर्स अथवा एप्लेनोस्पोर्स का निर्माण बाह्य फैक्टर्स के द्वारा निर्धारित होता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि जलीय स्पीसीज में पाए जाने वाले वाउचेरिया को यदि मंद प्रकाश या शांत जल अथवा स्थलीय आवास में स्थानांतरित कर दिया जाए तो उसमें भी एप्लेनोस्पोरेंजियम के अंदर एप्लेनोस्पोर्स का निर्माण हो जाता है। जबकि स्थलीय जातियों में, जिनमें कि सामान्यतः एप्लेनोस्पोर्स बनते हैं उन्हें एक्वेटिक यानी कि जल में रखकर उनमें जूस्पोर्स का निर्माण जो है उसको प्रेरित किया जा सकता है। एप्लेनोस्पोर्स का विमोचन एप्लेनोस्पोरेंजियम के शीर्ष भाग के फटने से होता है। फॉर एग्जाम्पल वाउचेरिया पाइलोबोलाइडिस तथा अन्य कुछ जातियां जैसे कि वाउचेरिया जेमिनेटा में एप्लेनोस्पोरेंजियम के एपेक्स के सिरे की भित्ति का जिलेटिनस या जिलेटिनीकरण हो जाता है या फिर उसके एपेक्स पर एक पोर या छिद्र का निर्माण होता है। कभी-कभी एप्लेनोस्पोर्स में प्रोटोप्लास्ट छोटे-छोटे खंडों में भी विभाजित हो जाता है और छोटे-छोटे खंडों में विभाजित होकर ये बहुत सारे माइक्रो एप्लेनोस्पोर्स भी बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल वॉल्वॉक्स गार्डनेरी, इसके अंदर माइक्रो एप्लेनोस्पोर्स का डेवलपमेंट होता है। अब फ्री हुए एप्लेनोस्पोर्स जर्मिनेट होकर नए थैलस का निर्माण करते हैं और कभी-कभी एप्लेनोस्पोर्स का जर्मिनेशन एप्लेनोस्पोरेंजिया के अंदर ही आरंभ हो जाता है। इसका एग्जाम्पल है वाउचेरिया पाइलोबोलाइडिस, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। Asexual Reproduction by Akinetes और Hypnospores. अनफेवरेबल कंडीशन में वाउचेरिया या वोकेरिया की कुछ एक्वेटिक स्पीसीज या टेरेस्ट्रियल स्पीसीज में फिलामेंट पट के निर्माण के द्वारा या सेप्टा के द्वारा मोटी भित्ति युक्त होकर एकाइनिड्स या हैप्नोस्पोर्स में रूपांतरित हो जाते हैं। अब एकाइनिड्स कम टेम्परेचर तथा वाटर की अधिक कमी के समय ही डेवलप होते हैं या बनते हैं और इनके प्रोटोप्लास्ट में अनेक ऑयल ड्रॉप्स भी पाए जाते हैं। एकाइनिड्स मैच्योर होने पर सेपरेट होकर अथवा वाउचेरिया थैलस पर ही जर्मिनेट कर जाते हैं और जर्मिनेट करने के पश्चात नया वाउचेरिया थैलस बनाने की क्षमता रखते हैं। बहुत अधिक ड्राई परिस्थितियाँ होने पर कुछ स्पीसीज में थैलस का प्रोटोप्लास्ट छोटे-छोटे खंडों में विभक्त हो जाता है, अर्थात फिलामेंट में सेप्टा बन जाते हैं। अब प्रत्येक खंड के चारों ओर एक थिक वॉल्ड बन जाती है। इस प्रकार थैलस में Akinetes स्पोर्स की एक माला सी बन जाती है, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। अब स्पोर्स युक्त ब्रांचेस को हम ग्रोंगोसीरा नामक शैवाल के इक्विवेलेंट देख सकते हैं। इसी वजह से इसे ग्रोंगोसीरा अवस्था भी कहते हैं। इस अवस्था में प्राय एनवायरमेंटल ड्राइनेस होती है और इसी एनवायरमेंटल ड्राइनेस की वजह से ही वाउचेरिया में ग्रोंगोसीरा अवस्था जो है वो प्रोड्यूस हो जाती है। और जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आती है वैसे ही प्रत्येक बीजाणु या स्पोर्स जो है वो एक नए वाउचेरिया थैलस का निर्माण कर लेता है। कुछ विशेष परिस्थितियों में स्पोर्स का प्रोटोप्लास्ट छोटे-छोटे भागों में डिवाइड हो जाता है, जिसे पुटी या सिस्ट कहते हैं। पुटी या सिस्ट की वॉल पतली होती है और भित्ति में उत्पन्न पोर्स के द्वारा ये मुक्त होकर अमीबॉइड मूवमेंट्स प्रदर्शित करती है। अमीबॉइड मूवमेंट्स समाप्त होने पर ये प्रोटोप्लास्ट राउंड अप हो जाते हैं या गोल हो जाते हैं तथा इनके चारों तरफ भित्ति स्रावित हो जाती है और उसके पश्चात ये अंकुरित होकर नया वाउचेरिया थैलस बना लेते हैं। अब हम नेक्स्ट चैप्टर में वाउचेरिया में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस प्रकार से होता है इसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे, जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अधिक इम्पोर्टेंट है।